How to turn on profile picture guard in Facebook in 2021. So so, आज के वीडियो में स्टेप एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है और अपने Facebook के प्रोफाइल पिक्चर में एक पिक्चर गार्ड का जो आइकन है वो आपको किस तरीके से टर्न ऑन करना है। एज you can see यहाँ पर अभी Facebook के प्रोफाइल में एक नया फीचर एक और ऐड हुआ है कि आप अपने Facebook के प्रोफाइल में एक पिक्चर गार्ड का आइकन सेट कर सकते हैं। इस आइकन को इसका इसका सिंबल का मतलब यही होता है कि आपके जो Facebook के प्रोफाइल है उसे कोई भी पर्सन डाउनलोड नहीं कर पाएगा, ना ही इसका स्क्रीनशॉट ले पाएगा। यस तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एक तरीके से आपके Facebook अकाउंट को सिक्योर रखने में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। यहाँ पर लास्ट टाइम Facebook में एक और फिर फीचर आया था, you guys are already know कि Facebook प्रोफाइल लॉक का फीचर। तो Facebook प्रोफाइल लॉक का फीचर अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप अपने Facebook के प्रोफाइल आइकन पे, प्रोफाइल पिक्चर पे Facebook Profile Picture Guard का ऑप्शन अप्लाई नहीं कर सकते हैं। या तो आप Facebook प्रोफाइल लॉक अप्लाई करिए या तो आप Facebook में ये पिक्चर गार्ड का आइकन ऐड करिए, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको चूज़ करना था। बट मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप अपने Facebook में Facebook प्रोफाइल लॉक का फीचर अप्लाई करिए, because वो ओवरऑल ही आपके Facebook अकाउंट को सिक्योर रखता है। और Facebook Profile Picture Guard का जो ऑप्शन है ये, ये सब आपके Facebook के प्रोफाइल को ही सिक्योर रखता है। That's is all about. But still कहीं ना कहीं ये भी एक तरीके से सिक्योरिटी सेटिंग है जो आपके Facebook में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर अभी आपको अपने Facebook के प्रोफाइल में ये पिक्चर गार्ड का ऑप्शन किस तरीके से टर्न ऑन करना है, ये फीचर आप इजीली अपने Facebook के वेबसाइट में अप्लाई कर सकते हैं और या फिर Facebook के एप्लीकेशन में अप्लाई कर सकते हैं। बट जो ईजीएस्ट मेथड है 2021 में वो है कि आप अपने Facebook के एप्लीकेशन में इसे अप्लाई करिए। अब इसे अप्लाई कैसे करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको, आपको जाना है अपने Facebook के एप्लीकेशन में। Facebook एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको उस अकाउंट में लॉगिन हो जाना है अपने Facebook के, जिस अकाउंट में आप अपने Profile Picture Guard को एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो टर्न ऑन करना चाहते हैं। लॉगिन होने के बाद आपको डायरेक्टली जाना है अपने प्रोफाइल आइकन पे। आपको डायरेक्टली चाहे तो आप यहाँ से जा सकते हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, अदरवाइज़ आप डायरेक्टली यहाँ पे भी टैप कर सकते हैं। तो मैं यहीं पे टैप करूँगा। टैप करने के बाद यहाँ पर जो आपका प्रोफाइल पिक्चर है, यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कोई भी पिक्चर गार्ड एक्टिवेट यानी कि टर्न ऑन नहीं है। टर्न ऑन करने के लिए जस्ट आपको डायरेक्टली अपने Facebook के प्रोफाइल पर इस तरीके से टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको फिफ्थ नंबर पर ऑप्शन मिल जाता है turn on picture profile picture guard. Just आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर पूरा का पूरा डिटेल बताया गया है कि किस तरीके से ये Profile Picture Guard का फीचर एक तरीके से वर्क करता है।
तो एज आप चाहते हो पूरी पूरा का पूरा डिटेल में रीड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इस पार्ट को स्किप भी कर सकते हैं और इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है एंड then save. तो फाइनली आपका जो Facebook का प्रोफाइल पिक्चर है उसमें पिक्चर गार्ड का आइकन टर्न ऑन हो गया है, as you can see that. अब इसके बाद कोई भी अननोन यूज़र आपके Facebook प्रोफाइल में आपकी पिक्चर को डाउनलोड नहीं कर पाएगा और ना इसका स्क्रीनशॉट ले पाएगा। इसका एक्सेस सिर्फ और सिर्फ आपके Facebook के जो फ्रेंड्स हैं, जो आपके लिस्टेड में ऐड है, उनके पास ही इनका एक्सेस होगा, वही इसे देख पाएंगे, वही इसे डाउनलोड कर पाएंगे और वही इसका स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। That's is all about. जो स्पैमर्स है, जो अननोन यूज़र है, जो आपके लिस्ट में ऐड नहीं है, उनके पास इसका एक्सेस नहीं होगा। That's is all about. अब let's example आप कुछ रीज़न की वजह से इस पिक्चर प्रोफाइल गार्ड को आप टर्न ऑफ करना चाहते हैं, तो जिस तरीके से आपने टर्न ऑन किया है जैसे उसी तरीके से आपको टर्न ऑफ भी करना है। टर्न ऑफ करने के लिए जस्ट आपको इसी आइकन पे टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा turn off profile picture guard. Just आपको इस पर टैप करना है and then S, and finally जो प्रोफाइल पिक्चर गार्ड है वो एक तरीके से टर्न ऑफ हो गया है लाइक this. और फिर से टर्न ऑन करना है, जैसा आपको टैप करना है यहाँ पे टैप करके एंड then next save. तो फाइनली आपका picture profile guard turn on हो गया है आपके Facebook के एप्लीकेशन में। So that's is all about. ये आपके Facebook के अकाउंट में, Facebook की वेबसाइट में, Facebook लाइट एप्लीकेशन और Facebook एप्लीकेशन तीनों में अप्लाई हो गया है। तो तीनों में आपको अलग-अलग तरीके से अप्लाई नहीं करना है अगर आप सेम अकाउंट से लॉगिन करते हैं तो। So that's is all about. This will help you in 2021। और यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, ये भी जो फीचर है ये भी शायद कुछ लिमिटेड कंट्रीज़ में अवेलेबल है। जिस तरीके से Facebook प्रोफाइल लॉक का फीचर कुछ लिमिटेड कंट्रीज़ में अवेलेबल है, तो उसी तरीके से ये फीचर अगर आपके Facebook के एप्लीकेशन में शो नहीं हुआ, दैट मीन समझ लेना कि आपके, अ, कंट्रीज़ में, जिस कंट्री में आप रहते हैं वहाँ पे ये फीचर अवेलेबल नहीं है। That's is all about. This will help you in 2021। Thank you.